पंचकुला में फ्रंट लाइन कोरोना वेक्सिनेशन के कारे का शुभारम हो गया है जिसका चलते पंचकुला सेक्टर 6 में पुलिस कर्मियों को कोरोना वेक्सीन लगाई गई है पहले दिन पुलिस महानिदेशक मनोज यादव समेथ हर्याना पुलिस के अन्य फ्रंट लाइन वर्कर्स ने टीका लगवाया है आपको बतादे कि पंच्कुला के सेक्टर 60 हरियाना पुलिस मुख्यालय में महानी देशक मनोज यादव ने टीका करन अभियान की शुरुआत की बताते चरहे कि डीजी पी मनोज यादव ने पुलिस मुख्यालय में स्वेम ठीका लगवा कर फ्रेंट लाइन वरकर्स के लिए कोरोना ठीका करन का शुभारम किया है तत्पश्चात अन्य पुलिस कर्मियों को वैक्सिनेशन दी गई गई गोरतलब है कि कोविट के दोरान लोकडाउन में जिस सरह से हरियाना पुलिस लोगों की मदद के लिए सा प्रथम था वो सबसे पहले जो हमारे मेडिकल वरकर्स थे हैज्ट वरकर्स उनको प्राइब को वह सबसे जादा खत्रे में काम करते उसके बाद जो दूसरी लिस्ट फ्रायरिटी में फ्रेंट लाइन वरकर्स पुलिस होम गार्ड यह अगर्णी है तो यह इसकी आज को टीका लगवाने का, उसका मकसिद यह है कि क मैसिज देना तमाम पुलिस हो को और तमाम नागरिकों को यह वैक्सीन सुरक्षित है और चालिस लागं से ज्यादा लोगों को देश में यह प्र लैश को करोणा मुग कराने में यह वैक्सीन का बहुत हरी लोगदान रहेगा इस बात को सम्मुख रखते हुए हमने यह इनिशेटिव लिया है मेरे साथ हमारे IPS अधिकारी हमारे DG State Vigilance Bureau श्री परशांद अगरवाल पुलिस मुख्याले में वो परस्टेट अन्य senior IPS अधिकारी DG Crime श्री मुहमद आकिल Additional DG Administration श्री शिंदर चावला Additional DG Vigilance श्री अजे सिंगल अन्य senior अधिकारी हैं मौझूद है तो हमारा पुलिस मुख्याल को यही मेसिज है कि वो देश और समाज ने हमें प्रात्मिक्ता दी है और हमें यह दे रहे हैं हम इसकी और आगे सेवा कर सके इसके लिए पहले हम तीका करण कराएं धन्यवारा अजे बेटी बैंकेट्स एंटरप्राइज